1, 0.
आज भारतीय इसरो का जलवा पूरी दुनिया में छाया हुआ है। इसरो द्वारा सफल chandrayaan 3 मिशन के बाद से पूरी दुनिया में इसरो चीफ एस सोमनाथ की तारीफ हो रही है। पूरी दुनिया में उनके नेतृत्व और काम के प्रति लगन की चर्चा हो रही है। इस बीच आरजीपी ग्रुप के चेयरमैन harsh goenka ने एस सोमनाथ को लेकर एक ट्वीट कर दिया और इसे लेकर लोगों की राय भी मांगी। बता दें, harsh goenka ने अपने ट्विटर पोस्ट पर इसरो चीफ एस सोमनाथ की सैलरी बता दी। जी, उन्होंने अपने पोस्ट में बताया, इसरो के अध्यक्ष सोमनाथ को हर महीने 2.5 लाख रुपए सैलरी मिलती है। क्या ये सही और उचित है? चलिए जानते हैं कि कैसे उनके जैसे लोग पैसे से परे दूसरे कारकों से प्रेरित होते हैं। वे जो करते हैं वो साइंस और रिसर्च के प्रति उनका जुनून और समर्पण है। राष्ट्रीय गौरव और अपने देश के लिए योगदान देने का जज्बा है। इसमें अपना टारगेट हासिल करना भी है। मैं उनके जैसे समर्पित लोगों के प्रति अपना सिर झुकाता हूँ। ऐसे में अब लोग सवाल उठा रहे हैं कि जिस व्यक्ति की वजह से आज भारत स्पेस की दुनिया में कदम से कदम मिलाकर चल रहा है, उस व्यक्ति को सैलरी के रूप में इतनी ही सैलरी मिलती है। चलिए जानते हैं क्या है इनके सैलरी का हिसाब। रिपोर्ट के मुताबिक एस सोमनाथ की सैलरी प्रति महीने 2.5 लाख रुपए है। ये वेतन 7वें वेतन आयोग के मुताबिक है। इसरो चीफ को सैलरी के अलावा केंद्र सरकार उन्हें कई दूसरी बेनिफिट्स भी देती हैं, जैसे घर, गाड़ी और आने जाने का खर्च। साथ ही इनको Y+ level की सुरक्षा भी मिलती है। नासा अपने वैज्ञानिकों को इसरो की तुलना में 5 गुना ज्यादा वेतन देता है। उनको सालाना $72,416 यानी 57 लाख भारतीय रुपए मिलते हैं। बता दें, भारतीय अंतरिक्ष रिसर्च संगठन यानी इसरो में सैलरी अलग अलग रैंक के हिसाब से तय की जाती है। वहाँ चपरासी से लेकर साइंटिस्ट तक की भर्ती के लिए अलग अलग स्तर की परीक्षाएं होती हैं और उसी के हिसाब से सैलरी तय की जाती है। जैसे इसरो में अगर कोई व्यक्ति इंजीनियर के पोस्ट पर ज्वाइन करता है तो उसकी शुरुआती सैलरी 37,400 से लेकर 67,000 तक होती है। जबकि अगर कोई इसरो में सीनियर साइंटिस्ट के पद पर भर्ती होता है तो उसकी स्टार्टिंग सैलरी 75,000 से 80,000 के बीच होगी। यहाँ आपको जो भी सैलरी हम बता रहे हैं वो बेसिक पे के आधार पर है, यानी इसमें कई तरह के भत्तों को अगर मिला दिया जाए तो ये 1 लाख के करीब पहुंच जाएगी। Times now Navbharat digital की रिपोर्ट।